शोईब सानिया पर बड़ी खबर क्या होने वाला है दोनों का तलाक? कौन है आईशा उमर? पाकिस्तानिक किर्केटर और भारत की टैनिस खिलाड़ी सानिया मिर्जा को लेकर इस वक्त खूप चर्चा हो रही है कि क्या ये दोनों अलग होने वाले हैं? ये खबरे तो आपने कई बार सुनी होंगी लेकिन सवाल है कि आखिर ये अलग क्यों हो रहे हैं? ऐसी खबर चल ही रही थी कि शोईब और एक पाकिस्तानी एक्टरस की फोटो जम कर वाइरल हो रही है जिसको लेकर दावा क्या जा रहा है कि इसी पाकिस्तानी एक्ट्रेस की वज़ा से शौइब और सानिया अलग होने वाले हैं आज कल सोशल मीडिया पर इन दिनों सानिया मिर्जा और स्वय मलिक की तलाक की खबरें खूब जोरो पर हैं पाकिस्तान की एक मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार सान्या और श्वय मलिक के एक करीबी दोस्त का कहना है कि एक अपल बहुत जल्द ही तलाक लेने वाला है इन दोनों के तलाक का सब कुछ फाइनल हो चुका है इसको लेकर बताया ये भी जा रहा है कि सान्या मिर्जा और श्वय मलिक की तलाक की वज़ा पाकिस्तान की चर्चित एक्टरस और मॉडल आईशा उमर है खबर ये भी सामने आ रही है कि श्वय मलिक का आईशा के साथ अफैर चल रहा है पिछले कुछ महीने से श्वय और आईशा को साथ देखा गया है तो वहीं दोनों ने एक मैगजीन के लिए श्विंग पूल में बोल्ड फोटो शूट भी करवाय था जिसकी तस्वीर सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रही है इस कपल के करीबी दोस्त ने दोनों के अधिकारिक रूप से तलाख होने की बात पाकिस्तान मीडिया में कही इस जोडी के रिष्टे में आई अर्चन की वज़ा पाकिस्तान की मॉडल और एक्टरस है जिसके कारण ये सारा यानि की सब कुछ हो रहा है ये शादी तूटने की कगार पर है नवंबर 2021 में पाकिस्तानी किर्किटर और सानिय मिर्जा के पती शोय मलिक ने एक फोटो शूट कराया था फेमस पाकिस्तानी मैगजीन के लिए करवाए गए इस फोटो शूट में उनके साथ एक्टरस आईशा उमर दिखाई दी दोनों के फोटोज और पोज काफी बोल्ड थे और उनकी कैमिस्ट्री देखते ही बन रही थी ये बात साफ है कि शोय मलिक और पाकिस्तानी एक्टरस आईशा उमर की अफ़ेर की खबरों में कितनी सच्चाई है इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता क्योंकि दोनों की फोटो ऐसे समय पर वाइरल हो रही है जब शोय मलिक और सानिया के बीच कुछ ठीक नहीं चल रहा और इसलिए पाकिस्तानी एक्टरस को इसकी वज़ा माना जा रहा है आपको बता दें कि आईशा पाकिस्तान की मशूर एक्टरस और मॉडल है उन्हें पाकिस्तान का स्टाइल आइकन भी माना जाता है बता दें इस मसले पर शोय मलिक या उनकी पत्री सानिया मिर्जा ने सामने आकर अभी कोई भी बयान नहीं दिया है जिससे कि इस मामले में सब कुछ साफ हो सके ये सारी खबरें भी सोचल मीडिया पर ही चल रही है देखने वाली बात होगी कि ये दोनों कब इस मामले पर अपनी चुक्ती तोड़ते हैं अभी के लिए फलाल इतना ही खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए One India Hindi